एक खेत में तीन फसल। जी हाँ किसान भाइयों, आप सही सुन रहे हैं, एक खेत में तीन फसल। देखिए आगे वीडियो। नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है हमारा चैनल Krishi_Raj यूट्यूब चैनल में। आज हम ले चलते हैं आपको लागत एक मुनाफा तीन गुना, ट्रिपल मुनाफा, यानी कि एक ही खेत में तीन प्रकार के खेती करें और लगातार एक साल तक सबसे ज़्यादा पैसा कमाएं। तो किस प्रकार से आप पैसा कमाइएगा सबसे ज़्यादा, तो इस विषय पे हम चर्चा करेंगे। उससे पहले हम आपको यह बता दें कि आप अगर हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारा चैनल, हमारा यूट्यूब चैनल Krishi_Raj को सब्सक्राइब करें और हमारा वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इससे सभी किसान भाइयों देख सकते हैं कि किस प्रकार से हम एक ही खेत में तीन फसल लगा सकते हैं और तीन गुना मुनाफा कमा सकते हैं। अक्टूबर से लेके अक्टूबर तक पैसा कमा सकते हैं। तो जी हाँ, 2022 में इस प्रकार से खेती करें और कमाएं ढेर सारा मुनाफा। तो अब आगे देखिए, जैसे कि हम खेती करेंगे, एक खेत में गोभी लगाएंगे और करेला लगाएंगे और परवल लगाएंगे। किस प्रकार से लगाएंगे, ठीक है, किस प्रकार से लगाएंगे, आप लोग का मन में सवाल हो रहा होगा, तो हम आगे बताते हैं। देखिए, इस प्रकार से आप तीन खेती कर सकते हैं। आइए हम दिखा रहे हैं आपको एक ही खेती में और तीन फसल लगा हुआ है। देखिए, एक तो अभी आपको दिखा रहे हैं ब्रोकली, गोभी इस प्रकार से, और देखिए यह परवल है, और देखिए करेला, यानी कि खेत एक ही है और तीन प्रकार का फसल है। तो आगे हम अभी आपको दिखाएंगे और भी, और इससे पहले जो हमारे किसान भाई हैं उनसे हम कुछ पूछना चाहेंगे जो किस प्रकार से इसमें मेहनत किए हैं और कब यह फसल को लगाए और कितना दिन में यह फसल हुआ है। तो अभी आप देखिए हमारा वीडियो को, और हम अभी तुरंत आपको किसान भाई से मिलते हैं और उनसे पूछते हैं कब कब क्या लगाए थे। आप देख लिए किस प्रकार से तीन खेत खेती किए, एक ही खेत में तीन फसल, एक ब्रोकली गोभी लगाए और एक करेला लगाए और एक परवल लगाए। अभी आप देखें, अब आगे इसके बारे में कब कौन सा फसल लगा, किस प्रकार से लगा और किस प्रकार से इसमें आमदनी होगा, हम आपको अभी किसान से मिलवाते हैं और सुनिए किसान भाई क्या कह रहे हैं इस वीडियो में। ये हमारे किसान भाई, आप अपना नाम बताइए।
रविशंकर कुमार।
आपका घर कहाँ हुआ?
भवैया।
ये जो अभी हम खेती देख रहे हैं, आपके फसल जो है अभी गोभी है और करेला है और परवल भी है, तो हम आपसे यह चीज़ पूछना चाहते हैं कि यह खेती आप कब किए थे, किस महीना में आप फसल को लगाए हैं?
लास्ट अक्टूबर में हमने परवल लगाया था।
जी।
और नवंबर अक्टूबर लास्ट में ही हमने ब्रोकली और लगाया और परवल लगाया है, अथी करेली जो है हमने वो लगाया है पच्चीस दिसंबर को।
यानी कि नवंबर से दिसंबर तक में सब आप लगाए हैं।
हाँ।
तो यह लगाने के बाद यह कितना दिन के बाद ब्रोकली गोभी तैयार हो गया आपका?
ये साठ दिन में।
ये गोभी साठ दिन में आप कटिंग कर रहे हैं।
हाँ।
जी, तो अभी साठ दिन में कटिंग कर रहे हैं तो खेत ही कितना दिन में खाली हो जाएगा आपका गोभी का?
ये दस दिन में।
दस दिन में यह खेत खाली हो जाएगा। उसके बाद अभी करेला का लगा हुआ कितना दिन हो गया?
ये हो गया एक महीना।
एक महीना में यह पेड़ इतना बड़ा हो गया। और उसके बाद परवल का कितना दिन हो गया होगा लगा हुआ?
वो हो गया डेढ़ मंथ।
डेढ़ मंथ, यानी कि तीनों एक ही बार लगाए हैं आप, थोड़ा आगे पीछे करके। और इस टाइप से आप तीन खेत इसमें किए, तो आप अभी पहले इसका गोभी को ख़त्म कर लीजिएगा काट के।
हाँ।
जी, उसके बाद करेला होगा, कितना दिन में करेला हो जाएगा?
हाँ। ये अप्रैल में होगा।
अप्रैल में करेला होगा, तब तक परवल
हाँ। परवल छोटा ही रहेगा। ये परवल जो है मई मई में होगा।
मई में होगा, यानी कि तब तक परवल छोटा रहेगा। जब करेला खत्म हो जाएगा उसके बाद यह परवल शुरू हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
तो इस प्रकार से आप खेती कर रहे हैं, यानी कि मेहनत तो सभी में एक प्रकार से ही हो रहा है, और इसी प्रकार से यानी कि लागत एक और मुनाफा ट्रिपल होगा।
हाँ। हाँ होगा।
देखिए यह खेती ब्रोकली और करेला और परवल किस प्रकार से है, यानी कि एक ही बार लगा है खेत में सभी फसल, और एक दो महीना में हो गया, उसके बाद एक करेला होगा, उसके बाद परवल होगा, या क्या, यानी कि सभी खेती लगातार में लगा हुआ रहेगा, यानी कि मार्केटिंग होते रहेगा। तो इस प्रकार से आप लोग भी खेती करें। तो आप अभी देखें किसान भाई क्या बोले, किस प्रकार से वह गोभी भी लगाए हैं और साठ दिन में काटे, और उसके बाद करेला हो जाएगा, और करेला कटेगा, और करेला कटने के साथ परवल स्टार्ट हो जाएगा, तो परवल टूटेगा। ठीक है, तो जब हम गोभी में पैसा हो गया और उसमें तीनों एक ही बार लगा, दस दिन पंद्रह दिन के अंतराल में, और लगना ही है, गोभी लगाइएगा वो खाली रहेगा ही, उसी में करेला भी लगा दिए और करेला भी हो गया, परवल भी लग गया, तीनों लग गया। और तो पहले आप गोभी काट लीजिएगा साठ या पैंसठ दिन में, उसके बाद करेला हो जाएगा, करेला के बाद परवल हो जाएगा, तीनों खेती। तो है ना किसान भाइयों, एक ही खेत में तीन प्रकार के फसल लगा के और ट्रिपल मुनाफा, लागत एक लगाए तो हम एक, लेकिन मुनाफा हमको तीन गुना होगा, बार बार लगाना नहीं पड़ेगा और एक साथ सभी का मेहनत करेंगे और इस प्रकार से हम खेती कर सकते हैं।
तो आज का वीडियो में आप देखें कि लागत एक और मुनाफा तीन गुना कैसे होगा और किस प्रकार से होगा। तो शायद आप इस वीडियो को देख लिए होंगे, आपको वीडियो पसंद आया होगा तो हमारा वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारा यूट्यूब चैनल Krishi_Raj को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो हम बता दें कि आगे इससे भी बढ़िया बढ़िया वीडियो हम आपको दिखाएंगे और हर एक खेत में हम जाएंगे और किस प्रकार से खेती किया जा रहा है, पूरा हरा भरा फसल, और किसान से मिलेंगे कब वह फसल लगाए हैं और कितना दिन में हुआ है, इस सब के बारे में भी हम बताएंगे। और किस प्रकार से उसमें बीमारी होगा, कौन कौन सा बीमारी होगा और कौन सा दवा का उपचार होगा, वो भी हम बताएंगे अगले वीडियो में। तो आप हमारा वीडियो को देखते रहिए और हमारा चैनल Krishi_Raj को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का घंटा अवश्य दबाइएगा, उससे हमारा वीडियो जो अपलोड होगा सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो आज का वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।